हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अरुण और आप देख रहे हैं trade with Arun YouTube channel. दोस्तों आज हम बात करेंगे मल्टी बैगर share के बारे में। तो सबसे पहले तो दोस्तों जब मल्टी बैगर share के बारे में हम लोग सुनते हैं तो जनरली क्या समझते हैं कि मल्टी बैगर share का मतलब हुआ कि कोई पेनी स्टॉक होगा पाँच दस रुपये का या एक दो रुपये का, और वो अगर हज़ार दो हज़ार रुपये पे पहुंच जाता है तो उसको हम मल्टी बैगर समझ लेते हैं कि बहुत करोड़पति बन गए उसमें। लेकिन ऐसा नहीं होता है। जो हाई वैल्यू share होते हैं जनरली की जो ऊपर के share होते हैं, चाहे उनकी प्राइस दो हज़ार हो तीन हज़ार हो, जैसे कि एम आर एफ को भी अगर कंसीडर करेंगे तो उसकी प्राइस आज के टाइम में ज़रूर अस्सी हज़ार रुपये है, लेकिन उसको भी as a multibagger share consider किया जा सकता है, क्योंकि उसको अस्सी हज़ार से दो लाख होने में उसे टाइम नहीं लगेगा जितना टाइम एक रुपये के share को दस रुपये तक जाने में लग जाता है कभी कभी। तो मल्टीबैगर share की ये कोई डेफिनेशन नहीं है कि वो पेनी स्टॉक होना चाहिए, ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो आज हम इसी तरीके से बात करेंगे एक share के बारे में जो आपको कुछ आने वाले कुछ सालों में करोड़पति ज़रूर बना सकता है। अब करोड़पति मैंने बोला है तो वो आपकी इन्वेस्टमेंट पे भी डिपेंड करता है। अब ऐसा नहीं होता है कि आप सौ या एक हज़ार रुपये का इन्वेस्ट करें और फिर करोड़पति बनने की उम्मीद करें, तो वैसा भी पॉसिबल नहीं है। तो अगर देखा जाए तो इसमें पाँच दस गुना आपका पैसा बनाने की ताकत बहुत आसानी से यहाँ इस स्टॉक में है, जो कि आने वाले कुछ टाइम में आपको देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो ऐसा क्यों होने वाला है, क्यों होगा, उस उन सभी का हम रीज़न भी आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों, share का नाम है जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख ही रहे हैं सी डी एस एल यानी सेंट्रल डिपॉजिटरी। अब ये ये क्यों स्टॉक मैंने ऐसा चुना है कि आपका ये मल्टी बैगर बन सकता है, क्योंकि दोस्तों इंडिया में आप जानते हैं कि अभी Stock market के बारे में बहुत कम लोगों में अवेयरनेस है और धीरे धीरे ये अवेयरनेस बढ़ रही है। और अवेयरनेस बढ़ने के साथ साथ होता क्या है, सबसे पहले जो भी Stock market के बारे में सुनता है उसका सबसे पहले रिएक्शन होता है कि भाई इन्वेस्ट कैसे करें या स्टॉक कैसे खरीदें। तो उसके लिए आपको क्या एक डीमैट अकाउंट की रिक्वायरमेंट है। अब डीमैट अकाउंट में आप कोई सा भी ब्रोकर यूज़ कर लीजिए, चाहे आप एंजल को एंजल को ओपन कीजिए या फिर कोटक को ओपन कीजिए, जीरोधा, अपस्टॉक, जिसको भी चाहे वो उसको ओपन कीजिए। लेकिन डिपॉजिटरी इंडिया में दो ही है, एक है सी डी एस एल, दूसरी है एन एस डी एल। अब डिपॉजिटरी क्या होती है, सबसे पहले तो इस चीज़ को समझ लेते हैं कि ये बिजनेस इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्यों। डिपॉजिटरी का मतलब ये हो गया दोस्तों कि जैसे कि आपके पास जो पैसा होता है आपके बैंक अकाउंट में है, आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में ही रहता है। आप फ़ोन पे यूज़ करते हैं, गूगल पे यूज़ करते हैं, पेटीएम यूज़ करते हैं, कुछ भी यूज़ करिए, लेकिन अल्टीमेटली पैसा आपका बैंक के पास ही है। मतलब ज़्यादातर बिजनेस बैंक के पास है, लेकिन ये जो बाकी ऐप हैं, थर्ड पार्टी ऐप हैं, इनका यूज़ आप कर रहे हैं पैसे के ट्रांजेक्शन के लिए। इसी तरीके से दोस्तों जो अपने शेयर्स होते हैं वो रहते डिपॉजिटरी के पास हैं, जो कि सिर्फ दो ही हैं, सी डी एस एल और एन एस डी एल। और ब्रोकर्स जो हैं, चाहे एंजल हो, जीरोधा हो, जितने भी ब्रोकर हैं इंडिया में बहुत सारे ब्रोकर हैं, ये सब थर्ड पार्टी हैं, यानी share के ट्रांजेक्शन को ये करवाती हैं। तो कहीं ना कहीं share के share किसके पास है, डिपॉजिटरी के पास है। अब वो उसको रखने का कुछ पैसा लेता है। तो सोचिए कि आप अपना अकाउंट एंजल में खुलवा खुलवाते हैं और आपका दोस्त अपना अकाउंट Kotak Securities में ओपन करता है, लेकिन दोनों जगह से डिपॉजिटरी के पास तो पैसा जाना ही जाना है, ब्रोकर के पास थोड़ा बहुत पैसा बढ़ सकता है लेकिन डिपॉजिटरी के पास मेन पैसा जाना है। तो कहीं ना कहीं ये बिजनेस ऐसा है जो आने वाले टाइम में जैसे जैसे और ज़्यादा अवेयरनेस बढ़ेगी, डीमैट अकाउंट ओपन होंगे और ज़्यादा बेनिफिट डिपॉजिटरी को होने वाला है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि ब्रोकर्स के अकाउंट कहीं भी ओपन हो डिपॉजिटरी का फ़ायदा यहाँ पर है ही है। तो इसी, इसीलिए दोस्तों अब, अब दूसरी सबसे बड़ी बात क्या है, सीडीएसएल को क्यों चुना गया है, क्योंकि एनएसडीएल अभी तक इंडिया में लिस्टेड नहीं है, Stock market में लिस्टेड नहीं है। तो जब तक एनएसडीएल लिस्ट नहीं हो जाती, सीडीएसएल के पास मेन बिजनेस है, यानी जो भी इन्वेस्टमेंट अगर इस पर्पज़ से करता है तो उनके पास एक ही ऑप्शन बच रहा है अभी सीडीएसएल में इन्वेस्ट करने का। तो ऑब्वियसली एक फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टॉक तो है ही, और साथ ही साथ अगर आप देखेंगे इसकी लिस्टिंग अभी हाल ही में ये लिस्ट हुआ है, मतलब अगर देखें तो ज़्यादा टाइम नहीं हुआ इस स्टॉक को लिस्ट हुए। और दोस्तों देखा जाए तो इस स्टॉक ने मल्टीबैगर रिटर्न ऑलरेडी दिए भी हैं। अगर आप देखिए ये चार्ट है सीडीएसएल का, आप देख ही रहे हैं, अगर 2019 की बात की जाए अगस्त के आसपास तो ये स्टॉक एक सौ नब्बे, एक सौ, दो सौ, दो सौ पचास के आसपास था, और वहीं आज की प्राइस अगर आप देखेंगे तो पंद्रह सोलह सौ के आसपास है। तो अगर देखा जाए दो सौ रुपये से भी कंसिडर करेंगे तो करीब आठ गुना ज़्यादा ये रिटर्न दे चुका है, यानी आठ सौ परसेंट रिटर्न तो ऑलरेडी स्टॉक दे चुका है। तो मल्टीबैगर अगर बोलेंगे तो ऑलरेडी ये मल्टीबैगर बन चुका है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आगे ये रिटर्न नहीं दे सकता, आगे ये और भी ज़्यादा कैपेबिलिटी है, क्योंकि धीरे धीरे मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि अवेयरनेस तो बढ़ ही रही है, साथ में स्टॉक आजकल लोगों में ये परसेप्शन बन गया है कि लोग एफडी की जगह स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हैं, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो इन सब का बेनिफिट ऑब्वियसली बात है डिपॉजिटरी को होने वाला है। तो ये तो हो गया दोस्तों एक वैसी बात कि मैंने आपको बताया कि इसके पीछे का रीज़न क्या है स्टॉक को चुनने का। अब बात करते हैं इसके चार्ट के बारे में। तो चार्ट में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो अभी स्टॉक करीब 1508 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो इसके कुछ ही आप लेवल्स आप ड्रॉ देख रहे होंगे, तो ये जो लेवल्स हैं जब भी आपको इनमें डिप मिलता है, आप ये स्टॉक बिल्कुल ऐसा है कि इसको एक्यूमुलेट किया जाना चाहिए। जैसे कि चौदह सौ चौंतीस के आसपास एक सपोर्ट जोन बनता है, वहाँ आता है तो कुछ खरीदिए, उसके नीचे अगर बारह सौ पचहत्तर पे मिलता है तो और खरीदिए। तो इस तरीके से इसमें खरीदना खरीदना होगा। और अगर पाँच सात अगर हम पाँच सात पाँच सात साल की बात करें तो इसके टारगेट जो है दोस्तों वो पाँच हज़ार तक के भी ईजिली मुझे यहाँ से दिखाई देते हैं। अब दूसरी बात अगर बात करेंगे, देखिए दोस्तों ये डिविडेंड भी अच्छा खासा कंपनी देती है। तो जी ये आप देख रहे हैं इसका कुछ बेसिक ओवरव्यू है कि स्मॉल कैप ये कंपनी, हालांकि भी मार्केट कैपिटलाइजेशन पंद्रह हज़ार चार सौ उनहत्तर का करोड़ का ही है, दो सौ तिरसठ नंबर पर रैंक करती है अगर Stock market की बात करें जितनी भी लिस्टेड कंपनी में है। और अगर आप देखेंगे तो एफडी कंपेरिजन में रिटर्न तो ज़बरदस्त दिया ही है, और डिविडेंड की बात करें तो अच्छा खासा डिविडेंड भी ऑफर करती है। डिविडेंड कितना ऑफर किया है अगर हम वो देखें इसका, तो दोस्तों इसका जो लास्ट डिविडेंड था वो तेरह सितंबर दो हज़ार इक्कीस को एक्स डेट थी कैश डिविडेंड की, जिन्होंने दिया था नौ रुपये पर शेयर, यानी कि आपके पास अगर एक हज़ार शेयर हैं तो नौ हज़ार रुपये आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाते। अब दोस्तों अगर बात करें कि फाइनेंशियल्स के बारे में भी, फाइनेंशियल्स अगर देखें तो सीडीएसएल का अगर रिजल्ट देखते हैं तो उनमें भी ज़बरदस्त ग्रोथ देखने को मिल रही है। अगर आप देखेंगे, देखिए टोटल इनकम भी अगर आप देखेंगे दोस्तों तो अगर पिछले मार्च 2020 की बात करें तो एक सौ छत्तीस, सॉरी, दो सौ चौरासी करोड़ के आसपास की इनकम थी। वहीं जो मार्च 2021 में ईयर एंड हुआ था उसमें 401 करोड़ की इनकम इनकी हुई थी। तो इनकम भी ज़बरदस्त बढ़ रही है। और अगर हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें जो पैट होता है तो वो भी 107 करोड़ था मार्च 2020 में, जो बढ़ के हो गया मार्च 2021 में 201 करोड़। तो ज़बरदस्त आप देखेंगे ईयर ऑन ईयर ग्रोथ भी इसकी ज़बरदस्त हो रही है। तो रिजल्ट पे भी वो इम्पैक्ट हो रहा है, चार्ट्स में भी वो इम्पैक्ट हो रहा है। और उसके अलावा जो ग्रोथ देखने को मिल रही है आजकल मार्केट में इंटरेस्ट जितने लोगों का बढ़ रहा है उसको देखकर ऐसा ही लगता है दोस्तों कि बहुत जल्दी ये आने वाले टाइम में स्टॉक 5000 के लेवल टच कर सकता है और आपको अच्छा खासा रिटर्न यहाँ से दे सकता है। अब दोस्तों एक चीज़ और देखिए कि अगर इसमें डिलीवरी परसेंटेज भी देखें कि डेली जो ट्रेडिंग होती है, जैसे मार्केट में किसी भी स्टॉक पर आप देखें तो बिड और आस्क बहुत ज़्यादा होती है, मतलब क्वांटिटी ट्रेड बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन उसमें इंट्राडे का भी कुछ परसेंटेज होता है। तो जैसे कि अगर आज की बात करें, आज एक अप्रैल है, एक अप्रैल को ग्यारह बजे तक का डेटा एन एस ई पर देखिए अपडेट हुआ है। तो आज टोटल क्वांटिटी जो इसमें ट्रेड हुई है वो हुई है चार लाख चौरासी हज़ार सात सौ अड़तीस, जिसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी यानी डिलीवरी में कितनी क्वांटिटी ली गई है छब्बीस दो लाख सड़सठ हज़ार एक सौ बहत्तर, यानी पचपन छप्पन परसेंट के आसपास का डिलीवरी परसेंट आज का है। तो इसमें डिलीवरी परसेंट भी परसेंटेज भी अच्छा रहता है, जो कि ये इम्प्लाई करता है कि कहीं ना कहीं आप खुद सोच के देखिए कि इतनी क्वांटिटी डिलीवरी में उठाना किसी रिटेलर की बस की बात नहीं होती। कोई कोई ना कोई इसमें बड़े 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 प्लेयर्स की बाइंग चलती रहती है, तो ये कॉन्फिडेंस देता है। तो डिलीवरी परसेंटेज भी अच्छा है, रिजल्ट्स भी अच्छे हैं और रीज़न मैंने आपको बता ही दिया है। तो ये एक मल्टी बैगर share बनने वाला है आने वाले टाइम में। तो इसमें जब भी आपको डिप मिले आपको इन्वेस्ट करना चाहिए और बाकी आपका अपना डिसीजन है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर लीजिएगा। चलिए अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंजल और कोटक सिक्योरिटी दोनों का लिंक मिल जाएगा अकाउंट ओपनिंग का, तो वहाँ पर जाके अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है किसी भी तरीके की, चाहे चार्ट में दिक्कत आ रही है, तो हम आपकी हेल्प करते हैं वहाँ पर, तो उस पर जाके अपना अकाउंट ओपन कीजिए। दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much, good day.